Hello dear student, question कह रहा है कि four equal charges Q are placed at four corners of a square of each side A. एक स्क्वायर है जिसकी हर एक साइड की लेंथ ए है, उसके चारों कॉर्नर्स पे क्यू चार्ज रखे हुए हैं। Find work done in removing a charge minus Q from its centre. Centre पे माइनस क्यू रखा हुआ है और उसको रिमूव करना है, मतलब इन्फाइनाइट पे पहुंचाना है, सेंटर से लेकर इन्फाइनाइट तक, तो कितना वर्क करना पड़ेगा। देखो यार, क्वेश्चन करने के पहले आपको पहले सबसे पहले तो पता होना चाहिए कि हमको फॉर्मूला कौन सा लगाना। ध्यान रखें कि work done by external force कभी भी हमको निकालना होता है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स में, तो हम फॉर्मूला लगाते हैं U final minus U initial. मतलब सिस्टम की जो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी है जो इस माइनस क्यू चार्ज से जुड़ी हुई, क्योंकि इसको लेके मेरे को इन्फाइनाइट पे जाना है, इससे जुड़ी हुई फाइनल पोटेंशियल एनर्जी में से हम इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी को घटाना है। ओके, तो गाइज मैं दोनों चीज़ें निकालना चाहूँगा आपके लिए। पहली बात तो अब कैलकुलेशन करते हैं ना, कैलकुलेशन का टाइम है। ये वाला क्यू, ये वाला क्यू, ये वाला क्यू और ये वाला क्यू, बट सेंटर पे जो है वो है माइनस क्यू। अब देखो उस माइनस क्यू की पोटेंशियल एनर्जी इसके साथ जुड़ी होगी, इसके साथ जुड़ी होगी, इसके साथ जुड़ी होगी और इसके साथ जुड़ी होगी, है ना। इसकी चार पोटेंशियल एनर्जीज होंगी, तो इसका इसके साथ पेयर बन रहा है। ये वाले डिस्टेंस को मैंने आर मान लिया, ये वाले डिस्टेंस को भी आर ले लिया, ये वाले डिस्टेंस को भी आर ले लिया और ये वाले डिस्टेंस को भी आर ले लिया। तो यू इनिशियल अगर मैं लिखता हूँ, यू इनिशियल होगी इस पेयर की पोटेंशियल एनर्जी। आपको पता है पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? दो चार्जेस अगर Q1 और Q2 आर डिस्टेंस पर रखे हों तो K Q one Q two upon R होता है। पहले एक की हो जाएगी K Q one Q two upon R. अब एक चीज़ देखो यार, जितनी इसकी पोटेंशियल एनर्जी उतनी तो इसकी होगी ना, K Q minus Q upon R, उतनी इसकी होगी और इतनी इसकी होगी, तो क्यों ना मैं फोर से मल्टीप्लाई कर दूं। ये लो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी। यार इस माइनस क्यू को उठा के मैं कहाँ ले गया हूँ, इन्फानाइट पे, तो जो उसकी पोटेंशियल एनर्जी आएगी फाइनल वो कितनी हो जाएगी, zero. Work done is equals to होता है U final minus U initial. U final is zero minus U initial is minus four K Q square upon R. So ये प्लस में बदल जाएगा, फोर के की जगह वन अपॉन फोर पे एप्सिलॉन नॉट लिख दूंगा, क्यू स्क्वायर अपॉन आर। अब आर क्या लिखा जाए, आर जो है ना वो ये वाली डिस्टेंस है मतलब, और हमें दिया हुआ है स्क्वायर की हर एक साइड। तो हम जानते हैं कि अगर एक स्क्वायर हो जिसकी हर एक साइड की लेंथ ए हो, तो ये वाली लेंथ कितनी होती है डायगोनल, ये वाला जो डायगोनल होता है इसकी लेंथ अगर मेरे को निकालनी हो तो मैं पाइथागोरस लगा के ये वाली लेंथ निकाल लेता हूँ। मान लीजिए इस लेंथ को मैं मून से रिप्रेजेंट करता हूँ, तो अगर मैं यहाँ पे पाइथागोरस लगाऊँ तो हाइपोटेनस का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, पाइथागोरस लगा दिया तो ये मून है, मून है ना, मून का square is equals to two A square, तो मून की वैल्यू हो जाएगी रूट टू ऑफ ए।
अगर इसकी value root two of A आई है और मुझे तो आर निकालना है, मैंने आर क्या माना है, सेंटर से लेके वाली डिस्टेंस, तो यार ये जो आर होगा ये मून का हाफ होगा कि नहीं होगा? ये देखो ये जो डिस्टेंस है नहीं पूरी ये यहाँ से यहाँ तक मून है, मुझे आर चाहिए मतलब ये वाली आर, तो ये आर इस टोटल डिस्टेंस का हाफ हो जाएगा। टोटल डिस्टेंस कितनी है ये रूट टू ए, इसमें टू को डिवाइड करो, इस टू को क्या लिख सकते हो आप, root two into root two, इसको काट दो, ए अपॉन रूट टू आ जाएगा। समझ गए डिस्टेंस कैसे निकाली? वैसे तो ये हमको याद भी होनी चाहिए, लेकिन ठीक है मैंने एक बार आपको सॉल्व कर ली। तो ए अपॉन रूट टू आ जाएगा, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, ये वाला रूट टू ऊपर चला जाएगा, तो root two Q square upon pi epsilon naught A. Okay, this is over answer. आइए देखते हैं कि ऑप्शंस में कहाँ पर है। Root two Q square upon pi epsilon naught A, ये मिल रहा है मुझे third option, so third is the correct answer. Okay, आप समझ गए पूरा करना क्या है। वर्क डन का फॉर्मूला, वर्क डन का कभी फॉर्मूला निकालना हो तो U final minus U initial करना है। सही से आपको पोटेंशियल एनर्जी निकालनी आनी चाहिए, इनिशियल फाइनल सही से सब्ट्रैक्शन करो। आर की वैल्यू ए की टर्म्स में कैसे लिखनी है वो भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। बस इस तरह से आपको आंसर मिल गया आपका। ओके, क्वेश्चंस करो, बहुत अच्छे से करो, शुरुआत करो, सही से कैलकुलेशंस करो, उसको समझो, कंसंट्रेट रहो, आपका उत्तर हमेशा सही आएगा। और ढेर सारे क्वेश्चंस करो, खूब सारे सोल्ड एग्जांपल्स, खूब सारे अनसोल्ड एग्जांपल्स। APG Ki Duniya तो एक डायरी है, मेरे को जब भी टाइम मिलता है, कोई क्वेश्चन मुझे अच्छा लगता है तो मैं इस पर अपलोड करता हूँ, ठीक है, जिससे मैं कहीं ना कहीं इस दुनिया में किसी न किसी की सहायता कर पाऊँ। Thank you so much, God bless you. आपने जो भी सपना देखा है आपके भविष्य के लिए वो पूरा हो।